नमस्कार, प्रणाम, मैं मधुबाला, आप देख रहे हैं ek news24। बता दें, बिहार में अपराध बढ़ते ही जा रहे हैं, यहाँ तक कि अपराध रुकने के नाम नहीं ले रहे हैं। बिहार के begusarai से निकल करके बड़ी खबर सामने आ रही है। यहाँ की आपको बता दें कि वहां 250 बच्चे को कैद कर लिया गया है। आखिर ये कब तक चलेगा, कब तक सरकार हाथ पे हाथ धरे बैठे रहेगी? जिस तरीके से देखिए कि आए दिन कोई भी सुरक्षित नहीं है, यानी कि महिला हो, पुरुष हो, बच्चे हो, कोई भी सुरक्षित नहीं है। आखिर ये बच्चों की क्या गलती है? जिस तरीके से बच्चे गुहार लगा रहे हैं, लोगों से बोल रहे हैं। आपको बता दें कि एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक खबरें सामने आई है कि बच्चे ने क्या-क्या कहा है, बच्चे किस तरफ से रो रहे हैं, बिलख रहे हैं, गुहार लगा रहे हैं। आज आपको एक-एक करके सारी बातों को इस वीडियो में बताने जा रहे हैं, तो वीडियो पर बने रहिएगा, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। बिहार के begusarai में दबंगों ने बड़ा दुस्साहस किया है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक दबंगों की करतूत की वजह से यहां एक स्कूल में करीब 250 छात्र कैद हो गए हैं। दबंगों ने स्कूल के बाहर बुलडोजर लगाकर गेट को जाम कर दिया गया है और रास्ते को भी खोद दिया है। अमानवीय स्थिति में स्कूल में बंदी बने इन छात्रों का यहां तक कहना है कि वो डर के मारे बाथरूम भी नहीं जा पा रहे हैं। हालत यह है कि यह बच्चे अपने परिजनों से भी नहीं मिल पा रहे हैं। कहा जा रहा है कि करीब 7 दिन से बच्चे इसी हालत में हैं। रिपोर्ट के मुताबिक स्कूल के प्रिंसिपल ने पुलिस से इस बात की शिकायत की है, लेकिन अब तक कोई कार्रवाई नहीं हो सकी है। पूरा मामला साहेबपुर कमाल थाने के समस्तीपुर गांव का है। जो वीडियो सामने आए हैं उसमें नजर आ रहा है कि स्कूल के छात्र अंदर ही कैद है और बेबस निगाहों से देख रहे हैं। सड़क पर गड्ढे किए जाने की वजह से छात्र बाहर भी नहीं निकल पा रहे हैं। दबंगों ने स्कूल के गेट को ही जाम कर दिया है। हिमांशु राज नाम के एक छात्र ने कहा, हम लोग करीब 7 दिन से एक ही हॉस्टल में कैद है, हमारे परिजन भी नहीं आ पा रहे हैं, ना ही फोन आता है। बाहर निकलने पर हम सभी के साथ गाली गलौज किया जाता है। स्कूल की एक छात्रा ने कहा, यहाँ पर 5-6 लोग आते हैं और गाली गलौज करते हैं। हमें पानी पीने और बाथरूम जाने में भी डर लगता है। बहुत दिनों से हम सभी की पढ़ाई भी रुकी हुई है। गांव के सरपंच मनोज सिंह ने कहा, प्रिंसिपल के जरिए उन्हें जानकारी मिली थी कि कुछ असामाजिक तत्वों ने यहां आकर स्कूल को बंद कर दिया है और बाहर से गाली गलौज करते और जेसीबी से रास्ते को काट रहे हैं। विद्यालय के अंदर बच्चे कैद हैं, आने जाने का रास्ता नहीं है, बड़े-बड़े गड्ढे हैं। स्कूल के कर्मचारी पंकज सिंह ने कहा, असामाजिक तत्वों के द्वारा मुख्य गेट को बंद कर दिया गया था। इसके बाद सभी लोग स्कूल में ही रह गए।
बाहर सड़क को खोद दिया गया। स्कूल के प्रबंधक कृष्ण कृष्ण मुरारी ने कहा है, लड़कियों के हॉस्टल में जाकर उन पर गलत टिप्पणी की जाती है, कमरा बंद कर दिया जाता है, बाहर से ताला मार दिया जाता है। हम लोगों से गाली गलौज कर कहा जाता है कि रंगदारी टैक्स दो वरना यहाँ से भागो। इस पूरे मामले में डीएसपी नेहा कुमारी ने कहा, इस संबंध में हमें जानकारी मिली, इस संबंध में वहां के एसएचओ को जांच के लिए कहा गया है। जांच के बाद जो कुछ भी सामने आएगा उसके मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक जिन दबंगों ने यह काम किया है वो भी उसी गांव के रहने वाले हैं। पिछले तीन महीनों से बार-बार दबंग किसी तरह स्कूल के संचालन में बाधा डाल रहे हैं। यह भी कहा जा रहा है कि विद्यालय प्रबंधन ने पहले भी पुलिस को सूचना दी थी। तो जैसा कि आपने सुना, क्या कुछ मामले निकल करके begusarai से आ रहे हैं। यहां तक आपको बता दें कि 250 बच्चे को कैद कर लिया गया है। स्कूल के आगे गड्ढा खोद दिया गया है कि बच्चे वहां से ना निकले। यहां तक कि प्रिंसिपल भी वहीं फंसे हुए हैं। ये मामला begusarai का है और आपको बता दें किस तरीके से बच्चे वहां डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं। कुछ बच्चों ने तो ये भी कहा है कि बाथरूम जाने में भी डर लगता है। ये लगातार सात दिन से इस तरीके का वहां पे हादसा हो रहा है और अभी तक वहां पर पुलिस नहीं पहुंची। आखिर बिहार में हो क्या रहा है? आए दिन इस तरीके की गलत गलत तरीके से जो बच्चों के साथ भी खिलवाड़ किया जा रहा है, स्कूल में पढ़ाई नहीं किया जा करवाया जा रहा है। बच्चे स्कूल में पढ़ने जाते हैं, नॉलेज लेने जाते हैं, लेकिन वहीं पर बच्चों के साथ इस तरीके का कांड किया जाता है, ये कहीं से भी सही नहीं है। और वहीं पर लड़कियों के साथ भी अन्याय हो रहा है, यानी कि उन्हें भी कैद किया गया है, उन पर गलत गलत टिप्पणी की जा रही है, लड़कियों को कैद किया जा रहा है। आखिर मामला कब तक रुकेगा? आखिर कार्रवाई अब अब नहीं तो कब होगी? कब सरकार अपने हाथ पे हाथ हटाएगी और जाकर के वहां पर सख्त कार्रवाई करवाएगी? अभी तक पुलिस भी नहीं पहुंचा। ये मामला बड़ा ही दर्दनाक होते हुए नजर आ रहा है। आप लोगों का क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए ek news 24। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे YouTube चैनल ek news 24 को सब्सक्राइब करें। यदि आप हमारे फेसबुक पेज को देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।